दोस्तों ये है infantso कंपनी का baby rocker या फिर रॉकिंग चेयर मैं कह सकता हूँ। ये भैया portable भी है और फोल्डेबल भी है। थोड़ी सी मेहनत के साथ ये फोल्ड भी हो जाती है और बहुत ही कम स्पेस में इसको स्टोर किया जा सकता है। अगर आप इसको ट्रैवल में भी अपने साथ लेके जाना चाहें बड़े आराम से लेके जा सकते हो। और इसमें एक vibration वाला मोड भी है, उसकी डिटेल में बात करते हैं। चलो वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
लाइव बच्चे भी खुश कम लग रही है, तो कोशिश करते हैं इसको थोड़ा और खुश किया जाए। तो एक स्पेशल बॉक्स आया इसके लिए, ज़रा दिखाओ यहाँ पे। और ये जो बॉक्स है आज इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि इसमें क्या कुछ खास है। तो चलिए सबसे पहले इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। और ये टेप वगैरह देख के आपको अंदाज़ा तो लग गया होगा कि अमेज़न से ये डिलीवर हुआ है। और ये है भैया जो आज हमने मंगाया है। तो मैं इस साइड से दिखाता हूँ सबसे पहले आपको कि ये एक झूला है बेसिकली इस तरह का, और मैक्सिमम वेट 18 किलो तक ये वेट झेल सकता है। और बाकी भैया यहाँ पे vibration बॉक्स भी है, डिटेचेबल बार भी है, ये ऊपर वाली बेसिकली ये हट भी जाती है। तो ये सब चीज़ें देखेंगे, पहले इसको ज़रा खोल लेते हैं और देखते हैं क्या कुछ है। बॉक्स पे जो इन्फॉर्मेशन है वही सेम सी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, और मतलब यहाँ कुछ इस साइड भी दिया हुआ है और इस साइड भी वही चीज़ें हैं। और अगर बात की जाए पैसे पूसे की तो यहाँ पे कुछ कुछ डिटेल्स जो है वो मेंशन है, मैं बता भी देता हूँ आपको कि इसका जो वेट है ना टोटल आइटम का पूरा वो 2.5 kg है, मतलब 2.6 kg है बेसिकली। और लगभग 3 किलो का ये हो जाएगा जब सारा कुछ इसका सेट कर लेंगे तो। MRP जो इसका 5499, मतलब वो 5500 रुपये MRP लिखा हुआ है इसका। बाकी अमेज़न से जितने का पड़ा है भैया वो रेट थोड़ा बहुत वेरिएट होता रहता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, अगर आप खरीदना चाहो तो परचेज लिंक है, कोई दिक्कत नहीं, आप वहाँ से खरीद सकते हो।
दोस्तों बॉक्स छोटा सा है बट इस बॉक्स को ओपन करोगे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है जिनकी हेल्प से आप इसको assemble कर पाएंगे। और सबसे अच्छी चीज़ की भैया अलग से आपको घर से कुछ भी सामान नहीं लेना है क्योंकि सब कुछ इस बॉक्स में दिया हुआ है। जैसे कि एक चीज़ मैं बताता हूँ, ये फ्री मेंस का एक स्क्रू ड्राइवर भी इसके साथ मिलता है। ड्यूल साइड स्क्रू ड्राइवर है घर के और बाकी कामों में भी बड़े आराम से ये काम आ सकता है, बहुत ही अच्छी चीज़ है। और स्क्रू ड्राइवर के साथ बैटरीज वगैरह जो भी चाहिए ना, जैसे कि vibration मोड है, सब कुछ इसके अंदर आपको मिलेगा।
तो दोस्तों ये लो जी, एकदम झूला जो है बच्ची का रेडी हो गया है। और झूले के साथ आर्या के रिएक्शन देख लेते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी खुश लग रही है। आ हा हा, देख आपको पता लग गया होगा ना क्या कहना चाह रही है, मेरे को तो समझ नहीं आया वैसे, बट ये खुश है इतना पता है मेरे को। और ये जो है इसके साथ जो जो चीज़ें मिली हुई थी मैं एक बार ज़रा चारों तरफ घूम के इसका एक वो कवर कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल कि ये जो इसकी मटेरियल है बेसिकली ये वाला जो है ना ये सॉफ्ट मटेरियल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ज़रा मैं पास से दिखा देता हूँ। ये देखिए ये वाला सॉफ्ट मटेरियल है, यहाँ पे कुछ डिज़ाइन से बने हुए हैं। और एक ये बेल्ट दी हुई है, इस बेल्ट के ये जो हुक्स हैं बेसिकली ये इस तरीके की क्वालिटी के हैं। मैं आपको एक बार खोल के भी दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो और दोनों साइड से ये मतलब देखो जब सो रही है तब तो शायद इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन जब ये इसकी सेकंड स्टेज पे आप इसको सेट करते हैं, वो भी मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, लेकिन तब बड़े काम की चीज़ है। और ये फिक्स है, ये नीचे वाले जो दो हैं होल्डर हैं, ये फिक्स है। और इस तरीके से आप इनको बकल कर देते हो और ये देखिए ये जो रेडी टू रॉक हो गया बेसिकली, ये देखिए। और ये ज़्यादा इधर आप मतलब इसकी लेंथ छोटी बड़ी कर सकते हो, क्योंकि 10-12 किलो तक का जब तक बच्चा होता है ना तब तक बड़े आराम से इसमें खेल सकता है। और ये एक मटेरियल और है यहाँ पे, ये सॉफ्ट है, मतलब शायद बच्चा इस पर अगर हाथ मारेगा ना तो उसको ज़्यादा अच्छा लगेगा। वो चप्पलों में नहीं होते <laughs> टेडी बियर वाली, कुछ ममता बता रही है।
टेडी बियर होते हैं,
टेडी बियर वाला क्या होता है वैसे?
सॉफ्ट मटेरियल होता है जिससे वो बने होते हैं, वही वाला।
अच्छा, बाकी भी अब जैसे चप्पलों में पहन के आता वैसे वाले हार्ड नहीं है, ये सॉफ्ट वाली है एकदम बिल्कुल अच्छी अच्छी। और ये इनको क्या बोलते हैं अंग्रेजी में?
Rattles
rattles, खेलने के लिए। और इनकी शक्ल दिखाता हूँ आपको। ये लो जी, तीन तरह के rattles मिलते हैं आपको। ये भालू सा है, ये बिल्ली सी है, और ये कुछ नहीं, इसके अंदर आवाज़ें आती है। इसके अंदर भी ना एक हार्ड कुछ मटेरियल डला हुआ जिसके कारण हल्की हल्की आवाज़ आती है, जैसे सुनाता हूँ आपको। ये वाली, इसके अंदर इस तरीके के लगे हुए मतलब प्लास्टिक बॉल्स हैं, ऐसी आवाज़ें आती हैं। और ये बिल्ली में भैया यही वाली चीज़ें हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो बाकी इसके अंदर भी कुछ खास है वो भैया ये बिल्ली जो इसकी बात चल रही थी ना, ऐसा लग रहा था कि इसमें बजने वाला कुछ नहीं है, बट मैं आपको बता देता हूँ। ये दो चीज़ें, ये तो देखो बजती हैं कुछ इस तरीके से जब बच्चा हाथ मारेगा तो। और ये देखो हाथ की रीच में है बिल्कुल इसकी, ये तो हल्का सा हाथ उठाएगी ना तो भी एकदम यूँ आराम से इसको छेड़ सकती है। दूसरी चीज़ इस बिल्ली की एक खास बात हो रही है कि बिल्ली बातें भी करती है। बातें कैसे करती है, यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, इसको इस साइड करेंगे नॉब को, जैसे नॉब को इधर करेंगे इसमें बैटरी डली हुई है और ये कुछ ऐसी आवाज़ें करेगी। बस कॉपीराइट ना आ जाए भाई इस आवाज़ पे, मतलब और कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट सी है, ज़्यादा दूर से मतलब ऐसी बात नहीं कि बच्चे को परेशान कर सकती है, ऐसी आवाज़ है। अब बात कर लेते हैं इस वाले फ्रेम की। ये जो फ्रेम है ना ये बिल्कुल सॉफ्ट बना हुआ है, तो मतलब बच्चे को चोट लगने की कोई, वैसे तो मेटल का है नीचे से ये। और बड़ी अच्छी चीज़ ये है कि ऊपर फोम लगी हुई है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये अनलॉक होकर बड़े आराम से निकल जाएगा। कि अगर आपको लगता है कि इससे शोर मच रहा है, baby परेशान हो रहा है, तो आप इसको हटा के भी रख सकते हो, या फिर कुछ और चादर वगैरह आप उठाना चाहो, इसको अच्छे से कवर करके सुलाना चाहो तो भी इस चीज़ को बड़े इजीली रिमूव किया जा सकता है। ये वाले मटेरियल की बात मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखो ये है सॉफ्ट मटेरियल, जैसे कार्बन फाइबर वाली या जो ब्लैंकेट होता है ना अपना एसी वाला, जो जिसको बोलते हैं हम क्विल्ट बोल देते हैं, ये वैसा कुछ मटेरियल है फाइबर वाला सा इसके बीच में ये भी, बट सर्दियों में कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि ठंडा हो रहा है ये जो कुछ भी है। और ये पूरा प्रोटेक्टेड है, यहाँ से बैक साइड से आप देख सकते हो कि यहाँ तक कवर है, तो कोई डर नहीं है। और भैया आगे की साइड चलते हैं।
यहाँ पे ये एक जो सेट हमने किया था बेसिकली vibration के लिए, यहाँ पे लिखा है infantso कंपनी का नाम है, और यहाँ पे ऑफ है, यहाँ पे ऑन है। अगर मैं इसको ऑन करता हूँ, जो बड़ी सी बैटरी दी थी बेसिकली वो इसमें डाल दी गई है, और इसको सिंपल इस तरीके से करेंगे तो vibration जो है करना स्टार्ट कर देता है। और ये vibration
पूरे इस तक आ रही है।
मतलब वहाँ तक पहुँच रही है, वहाँ पे ममता ने हाथ लगा रखा है और फील भी कर पा रही है, बहुत ही लाइट सी है vibration. तो 2-3 दिन में एक बार ज़रा देखते हैं इसको कि मतलब हमारा एक्सपीरियंस कैसा रहता है, और दूसरा ये जो बैटरी है ये कितना टाइम चल पाती है उसका भी एक एक्सपीरियंस आपको दे पाएंगे। अब इसमें और झूले में खास क्या रह गया, सबसे अच्छी चीज़ कि भैया इंस्टॉलेशन इसकी बहुत easy है। आप इसको 5 मिनट में एक बार अगर फिक्स कर लेंगे ना तो 5 मिनट में हटा के इसको दोबारा फिक्स कर लेंगे। तो जो इसके फंक्शंस थे वो तो मोटे मोटे मैंने आपको दिखा दी, चारों तरफ से क्वालिटी वगैरह भी दिखा दी। बाकी ये नीचे वाले जो बेस है इसका प्योर मेटल का बना हुआ है, सॉलिड है एकदम। और मतलब पूरा इंस्टॉल करते टाइम ना मेरे को कहीं से भी ऐसा नहीं लगा कि इसकी क्वालिटी के साथ कहीं को हर एक चीज़ पे बड़ा ना ध्यान दिया हुआ था, बहुत ही अच्छे से मतलब सेट की गई थी। अभी vibration मोड ऑन है इसका, और मुझे लगता है ये सुलाने के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, मान के चलते हैं इसको ऑफ कर देते हैं, और अब मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि अगर इसको हाथ से हिलाएंगे तो कितना ये झूलता है। अब आप देख सकते हो ये इतने कुछ आराम से झूल पाता है। एक बार छोड़ देते हैं, छोड़ना एक बार ज़रा देखते हैं कितनी देर तक झूलता है अपने आप। और जो rattles वगैरह ना वो भी देखो इससे मुंह से दूर है, डिस्टेंस देखो वो चिपकाने वाले हैं तो कोई दिक्कत नहीं, बड़े आराम से आप इसको फिक्स कर सकते हो। बस इतनी देर अपने आप झूलता है, और फिर भैया कोई पास बैठा हो तो वो झुला दे इस तरीके से। लेकिन एक चीज़ और भी, अगर ये बच्चा सो जाता है, आप चाहते हो कि इसको झुलाना नहीं है, तो उसको ये नीचे वाला ये जो लेग दिया हुआ है ना इसको आप फिक्स कर सकते हो। ज़रा दिखाना फिक्स करके, ये कुछ इस तरीके से फिक्स हो जाता है जिससे कि वो प्लेन सरफेस पे बच्चा सो सके। अब ये थोड़ी सी परेशान लग रही है क्योंकि ये जाग रही है, ये नहीं चाहती कि भैया इसका जो हिलना डुलना है बेसिकली वो बंद हो। तो अब इसको वापस जो हटा के, और इसकी भी क्वालिटी जो है ना, मतलब मैं इसकी दिखाता हूँ आपको क्वालिटी अंदर की साइड से, ये आप देख सकते हो ये एडजस्टेबल है और ये फिक्स हो जाता है। ऐसी बात नहीं कि जो लॉक मैकेनिज्म लगा हुआ है इसमें कि इस लेवल पे ये फिक्स हो जाता है, और मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी ये लूज़ होने वाला, क्योंकि काफ़ी सॉलिड जो प्लास्टिक है इसमें लगा हुआ है। तो ये वाला जो लॉक है ना, इसकी मैंने पन्नी हटा दी है दिखाने के लिए आपको कि दो इसमें मोड हैं, एक यहाँ पे अभी ये सेट है मतलब स्लीपिंग मोड, और ये स्टैंडिंग मोड मैं काइंड ऑफ कह सकता हूँ, जिससे थोड़ा कमर को रिलैक्स मिल जाए, क्योंकि 4 महीने की ये अभी 5-4 दिन में होने वाली है। और जब इस एज में मेरे को तो लगता है हमारे वाली तो भैया बहुत परेशान होने लगी है, ज़्यादा देर तक लेटी नहीं रहती, इसका दिल करता है इसको बैठा के रखो। तो उस केस के लिए ये मोड काफ़ी अच्छा हो सकता है। दिखा देता हूँ आपको कितना स्टैंडिंग ये हो जाता है। दबा दिया ये बटन और छोड़ दो तो ये लॉक हो जाएगा। अब आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से लॉक हो गया है। और एक बार ममता ये स्टैंड हटाना, आप दिखाते हैं एक बार कि कितना स्टैंडिंग हो गया ये बेसिकली।
अब आप देख सकते हो ये थोड़ी बैठ गई है, मतलब पहले लेटी हुई थी, अब ये बैठ गई है। और मुझे
वो वैसे भी स्लीपिंग के लिए है, मतलब जब बच्चा सो जाए तो मूव ना करे उसके लिए है, वो लगा दो, आराम से बच्चा सोता रहेगा।
हाँ, तो वो हटाने के बाद, और अब अगर मैं इसको वापस उसी मोड में लेके जाऊँ तो आपको दिखाने के लिए, तो ये देखिए ये वाला मोड कुछ इस तरीके का हो गया। और वापस करना ऊपर, ये बस दो ही पोजीशन है इसकी। और अब ज़रा इसको हिला के देखते हैं कुछ फ़र्क आता है क्या। तो लगभग 8-7 बार ये ना अपने आप थोड़ा झूल लेता है। बाकी भैया देखते हैं लॉन्ग टर्म में इसका एक्सपीरियंस कैसा रहता है। तो 4-5 दिन इसको यूज़ करते हैं।
जैसे गोदी में पोजीशन होती है, थोड़ा बच्चा ऐसे ही मतलब यूं हो जाता है, इसमें वैसे ही हो रखी है। तो हमें उम्मीद है कि ये इसमें थोड़े ज़्यादा टाइम, लंबे टाइम तक और अच्छे से सो पाएगी, क्योंकि इसको जब तक हम गोदी में रखते हैं जैसे दिन में, तो मोस्टली होता है कि गोदी में ही सोती है घंटे, 1.5 घंटे, 2 घंटे, मतलब जब सोना होता है। लेकिन जैसे ही हम अगर सोचते हैं इसको 10 मिनट गोदी में हो गए, हम इसको नीचे सुला देते हैं, तो ये मैक्सिमम 20 to 25 minutes होती है बस। तो let's hope कि ये इसमें अच्छे से सो जाए <laughs> तभी काम का है, अदरवाइज कोई यूज का नहीं है ये हमारे।
एक चीज़ की ये जो प्लास्टिक वाले लोग थे ना, अगर मैं इसकी क्वालिटी की बात करूँ जाऊँ ना, तो बच्ची का वेट 7 किलो के लगभग हो गया है अभी, और 3 किलो इस पूरे मैकेनिज्म का वेट है, 10 किलो मतलब वेट हो गया। ये लोक लगे हुए हैं यहाँ पे, और ये बीच वाला जो rattles जिस पे लटके हुए ना, एक बार उठा के जरा दिखाना इसको, मतलब इसको पकड़ के अगर थोड़ा बहुत उठाना भी पड़े ना, मैं तो सजेस्ट तो करूँगा नहीं आपको कि कहीं लेके जाना हो, क्योंकि भैया ये लोग ही तो है बेसिकली। लेकिन मैं इसकी क्वालिटी दिखाने के लिए आपको ये कर रहा हूँ कि ये देख सकते हो आप, इसको ममता ने पकड़ के उठा लिया है तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं, लोक वगैरह नहीं निकलते हैं ईजिली इसके, मतलब काफ़ी सॉलिड चीज़ जो है इस कंपनी ने बनाई है। तो भैया हाईली रिकमेंडेड है ये, आपके काम की चीज़ ये हो सकती है अगर आप बच्चा आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। तो भैया इस झूले को यूज़ करते हुए 10 से 11 दिन हो चुके हैं। तो अब मैं कुछ आपको जो चीज़ें मेरे डाउट थे बेसिकली, जो चीज़ों के बारे में सोच रहा था वो मैं बता देता हूँ। पहले इनिशियली मेरे को लगा था कि ये जो बैटरी है ना इसकी, जो भैया बड़े वाला सेल मिला था वो ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, लेकिन 10 दिन में मतलब हो सकता है 15-20 बार तो इसको चलाया ही होगा। और सेटिस्फैक्ट्री vibration है, मतलब इससे बच्चा जो है ना खुश रहता है, और मतलब खुश नहीं कह सकता मैं उससे, मतलब रोना बंद कर देता है वो अगर रो रहा होता है तो। और दूसरा जब वो मतलब हल्की हल्की नींद के मूड में होता है ना, और आप उस टाइम vibration चला दोगे तो चुपके से सो जाएगा। तो ये इसकी चीज़ बहुत अच्छी है। और दूसरा वो बैटरी भैया खूब चलती है, मतलब ऐसा जो मेरा डाउट था ना वो नहीं था। दूसरी चीज़ की ये है ना जो मतलब जो ये इतना सा हिलता है, ये मतलब एकदम लाजवाब चीज़ है। जो अपने ट्रेडिशनल जो झूले होते हैं जैसे वो वाले, उनको आप swing करते हो तो बच्चा जब अपने आप हिलता है ना तो वो swing नहीं होता। लेकिन इसकी ये अच्छी चीज़ मेरे को लगी कि भैया ये जब इसमें बालक जो है ना सो रहा होता है ना, और वो उठ के थोड़ी अंगड़ाइयाँ लेता है ना, तो उस टाइम ये हल्की हल्की इसकी मूवमेंट होती रहती है, और उस मूवमेंट के कारण वो चुपचाप वापस हो जाता है। अब जो चीज़ें मेरे को इसकी बाद में पता लगी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक यहाँ पे ना ये जगह ना, ये देखो, ये जो मटेरियल है ना, ये वाला जो ये है, वाटर एब्जॉर्ब नहीं करता है बिल्कुल भी, तो मतलब सुसु वगैरह कर भी देगा बच्चा तो डायरेक्ट जो है नीचे पास हो जाएगा इकट्ठा होके, मतलब बच्चे के गिल्ले होने का कोई खतरा नहीं है। ये जो बेल्ट है ना, ये बच्चे को अपनी पोजीशन में मेंटेन रखती है, जिससे कि बच्चा फिसल के नीचे ना आ जाए, क्योंकि आजकल भैया जो पेंडेमिक एरा में जो बच्चे पैदा हो रहे हैं ना, वो थोड़े से ज़्यादा क्रिएटिव पैदा हो रहे हैं। तो इसलिए क्या है कि हो सकता है वो छोटी उम्र में भी, मतलब 2-3 महीने के बच्चे भी हो सकता है वो भाग के बाहर की तरफ निकल लें, तो खतरा हो सकता है। तो उस चीज़ से बचाने के लिए ये प्रोटेक्शन जो दी हुई थी, इस प्रोटेक्शन में मेरे को एक चीज़ के जो इम्प्रूवमेंट लगी जो किया जा सकता है, वो ये कि ये जो बक्कल्स है ना, ये बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है। मतलब इनको थोड़ा सॉफ्ट मटेरियल के साथ या किसी तरीके से रिप्लेस किया जा सकता है तो मतलब थोड़ा और बेटर हो सकता था। ये चीज़ बहुत ज़्यादा सॉलिड है। और दूसरा क्या है कि बच्चे के एकदम पेट के ऊपर जो मतलब ये वाली साइड है ना, थोड़ा सा इससे चोट लगने का वो खतरा हो सकता है, बाकी कुछ नहीं है। और दूसरा, खोलते टाइम अगर बच्चा एकदम ज़्यादा ज़ोर से रोने लग जाए ना, तो निकालने में बड़ा टाइम लग जाता है, क्योंकि जल्दी से ना जो एक हाथ से सिंगल हैंडली आप इनको ऑपरेट नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये सॉलिड जो है। तो दोनों साइड ही है। तो मुझे लगता है अगर कोई बढ़िया चिपकने वाला मटेरियल लगा के भी इसको फिक्स किया जाता तो शायद ज़्यादा अच्छा रहता, बट ड्यूरेबिलिटी के मामले में शायद ये ज़्यादा बेटर है। और ये कपड़ा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, तो बेसिकली सॉफ्ट मटेरियल जो वो यहाँ पे जो हाँ बच्चे के पैर वगैरह या हाथ बच्चा जहाँ मार सकता है, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब बात कर लेते हैं जो खिलौने थे ऊपर ये लगने वाले। अब इनके साथ ये बिल्ली जो है ना, ये बोलने वाली बिल्ली थी, इसका सेल तो भैया लगातार अभी चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, इसको तो बहुत बार बजाया है। अब ये बिल्ली की जो ये है ना, ये वाली चीज़ जो है, ये मेरे को लग रहा है कि थोड़ा सा ख़राब हो गई है। अब ये देखो, ये इतनी आसानी से ना, अब ये इतनी जल्दी छूट जाती है कि जिससे ना डर ये रहता है कि अगर बच्चे ने थोड़ा ज़ोर से हिला दिया ना इसको, तो बच्चे के मुंह पे भी इससे लग सकती है। तो ये थोड़ा हमने हटा दिए। हटाने का पर्पज़ यही था कि क्योंकि इसमें थोड़ा वेट है, भी एकदम निकल ना जाए, क्योंकि इसके जो कॉन्फिडेंस है ना वो ख़त्म हो गया है। तो मुझे लगता है इससे अच्छा कुछ और अल्टरनेट इसका भी दिया जाना चाहिए, थोड़ा सोच लेना चाहिए इसके बारे में कि या हो सकता है कि ये जो है ना, ये चिपकने वाली आइटम जो है थोड़ी सी ज़्यादा सॉलिड बनाई जाए तो शायद काम हो जाएगा। और बाकी तो भैया एकदम बढ़िया चीज़ है, गुड टू गो है, एकदम सॉलिड प्रोडक्ट है। और कोई चीज़ से मतलब ऐसा नहीं लगा कि इसने हमें थोड़ा निराश किया हो। बहुत अच्छी क्वालिटी की चीज़ है, एक नंबर चीज़ है। आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में भैया लिंक दे दिया है, परचेज़ कर सकते हो। Good to go.